गुद मोर्निंग स्टुडेंट्स, एक्सर्साइज 7.3 क्युस्चान नंबर फिर्स्ट, फाइंड दी एरिया ओफ ट्रेंगल फूज वर्टिशेज आर 2,3,-1,0, 2,-4, शेकंड पारट,-5,-1, 3,-5, 5,2, फिर्स्ट पारट आईज का लेक्ट, एके कोडिनेट्स, 2,3 लिए, बी के माइनस, 1,0, एंड, C, 2,-4, यह x1, y1, x2, y2, x3, y3, यह यहां लिख लेंगे आप वेलोज, इसके बाद आपको एरिया निकालना है, एरिया ओफ ट्रेंगल, ABC, ABC क्यों लिए, क्योंकि आपने जो वर्टिशिस थे, उनका नाम जो है ABC लिए हैं, तो 1 अपोन 2 इंटू, x1 इंटू, y2, minus y3, plus x2, into y3, minus y1, plus x3, into y1, minus y2, अब यहां वेलोज रखेंगे इसारी, तो 1 अपोन 2 इंटू, x1 की वेलो, 2, तो 2 इंटू, y2, minus y3, y2, minus y3, तो 0, minus 4, अब यह minus का निशान तो पलस अचे है, हो जाए गए, तो 0, plus 4, plus x2 की वेलो, minus 1 है, तो minus 1, into y3, minus y1, तो minus 4, minus 3, plus x3 की वेलो कितनी है, 2, तो 2 इंटू, y1, minus y2, तो 3, minus 0, तो यह 1 अपोन 2, into 2, into 4, plus minus 1, into minus 7, plus 2, into 3, तो यह 1 अपोन 2, into, 2, 2 को 4 से multiply करेंगे, 8 होगा, minus 1 को minus 7 से multiply करेंगे, plus 7 होगे, और 2 को 3 से multiply करेंगे, तो plus 6 होगे, तो 1 अपोन 2, into, 8, 7, 6, इनको add करेंगे, 21 होगे, अब 1 अपोन 2 को 21 से multiply करेंगे, तो कहाएगा, 21 अपोन 2, unit square, यह answer हो जाएगा, इसी प्रकार से आपको second part करना, इसका, यह बाड़ा, इसी तरह से रखकर के value रख सकते आप, second question, जो exam की दरस्टी से important question है, in each of the following, find the value of k, for which the points are collinear, अब points collinear कब होंगे, जब आपके पास जो area of triangle होगा, वो 0 की equal होगा, तब collinear होंगे, तो हम क्या करेंगे, let a को, a के coordinate 7 minus 2, b के 5, 1 and c, 3, k, यह x1, y1, x2, y2, x3, y3, जैसे आपने पहले question में दिया थे, उसी परकार से values रखेंगे आप, और फिर area of triangle निकालेंगे, अब area of triangle का formula होई रहेगा, 1 upon 2 into x1 into y2 minus y3 plus x2 into y3 minus y1 plus x3 into y1 minus y2, इसमें यह values रखेंगे सारी के सारी, तो 1 upon 2 into x1 की value कितनी है, 7, तो 7 into y2 minus y3, 1 minus k, plus x2 की value कितनी है, 5, तो 5 into y3 minus y1, तो k minus 2, अब minus का निशान यह आए, तो plus हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, k plus 2, plus x3 की value कितनी है, 3 into, अब y1 minus y2, तो minus 2 minus 1, 1 upon 2 into, इसका bracket कोल लेंगे, तो यह 7 minus 7 के हो गया, plus यह 5 k, और यह plus k, 10, अब plus k, 3 into, यह minus के, 3 हो जाएगे, तो 1 upon 2 into, 7, minus 7 के, plus 5 के, plus 10, और यह minus के कितने हो जाएगे, 9, अब 1 upon 2 into, देको 7 और 10, यह तो plus के हो गया, 17 हो गया, minus के है 9, किसके ज़्यादे हैं, plus के कितने, 8, तो 8 minus के, 7 के, और plus के, 5 के, किसके ज़्यादे हैं, minus के, कितने, 2 के, तो यह 8 minus 2 के हो जाएगा, अब इसका bracket कोल लेंगे, तो 1 upon 2 को 8 से multiply करेंगे, तो 4 आ जाएगा, minus का निशान, 1 upon 2 को 2 के से multiply करेंगे, तो 2 से 2 के जाएगा, बखके आएगा, तो area of triangle का आया, 4 minus के, यह आया, अब अपने पास क्या पुछा है, आकि को लीनियर हैं या नहीं है, तो the points are को लीनियर, when, area of triangle ABC equal to 0, जब आपके पास area of triangle 0 होगा, तब लीनियर होगे, तो therefore 4 minus के equal to 0, भई, area of triangle जो है, वो 0 के बरावर रखना है, तो area of triangle आपके पास क्या था, 4 minus के, तो 4 minus के equal किसके 0 के, अब minus के तो यह आपने left side में रखकी, और यह plus के 4 थी 0 की तरफ जाएंगा, minus के होगे, अब minus से minus कैंसल हो जाएगा, तो के की value कितने आ जाएगी, 4 आ जाएगी, इसी परकार से आपको second part solve करना है, thank you.